जम्मू कश्मीर की गर्मियों की राजदानी श्रीनगर देश का एक प्रमुक परेटन स्थल है यदि आप धर्थी का स्वर्ग अर्थात कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो श्रीनगर केसे पहुचे ये आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है श्रीनगर तक सीधी रेल सेवा नहीं है यहां केवल सडक और वायू मार्क के जरी ही पहुचा जा सकता है जेलम नदी के किनारे बसा श्रीनगर डलजील खुपसरत गारडन और हाउस बोट के लिए प्रसिद्धे श्रीनगर में इस्थिद्ध डलजील चारो वोर से मुगल गारडन से गिरिये और इसमें हाउस बोट इस्थिद्धे तता शिकारे चलते हैं गोर्तलब है कि श्रीनगर सडक मार के जरी ये पूरे देश से जुड़ा हुआ है श्रीनगर बस के जरी आसानी से पहुँचा जा सकता है श्रीनगर तक दिल्ली, पंजाब, हरेना, आदि कई शहरों से सीधी बस सेवा है इसके लावा जम्मू शहर से भी सीधी बस सेवा श्रीनगर के लिए सड़क के रास्ते अगर आप श्रीनगर जा रहे हैं तो आपको जम्मू होकर ही जाना होगा श्रीनगर दिल्ली से लगबक 859 किलोमेटर दूरे तथा दिल्ली से श्रीनगर का बस का किराया लगबक 1250 रुपए है तथा 18-19 गंटे का समय यादरा में लगता है इसी प्रकार जम्मू से श्रीनगर 206 किलोमेटर दूरे तथा बस का किराया 230 रुपए है बस दौरा जम्मू से श्रीनगर पहुचने में लगबक 7.5-8 गंटे का समय लगता है सड़क मार्ग से श्रीनगर जाने में हाला कि समय ज़्यादा लगता है लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरतिक खुबसूरती आपकी सारी ठकान मिटा देती है ऐसी अद्विती प्राकरतिक खुबसूरती का लुत्फ आप हवा यात्रम नहीं उढ़ा पाएंगे आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते हैं परंतु जम्मू से श्रिनगर आपको बस या टेक्सि से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रिनगर तक रेल सेवा नहीं है श्रिनगर बस स्टेंड पर उतरने के बाद आप आटो रिक्षा या टेक्सि से आपकी होटल या हाउस बोर्ट तक पहुँंश सकते हैं आटो रिक्षा का किराया बहुत कम होता है जो की दूरी के आधार पर लिया जाता है एरोप्लेन से श्रीनगर पहुशना थोड़ा सा महेंगा ज़रूर है लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यही है श्रीनगर तक भारत के लगबग हर बड़े शहर से उड़ान सिवा उपलब दे एरोप्लेन के जरिये दिल्ली से नौन स्टा फ्लाइट से श्रीनगर पहुशने में करीब देड़ घंटा लगता है यदि आप 2 से 3 महेंने पहले फ्लाइट का टिकिट बुक करा लेते हैं तो दिल्ली से श्रीनगर का नौन स्टा फ्लाइट का किराया केवल पच्चिस सो से तीन हजार रुपे पड़ता है यदि आप वन या टू स्टॉप फ्लाइट चुनते हैं तो किराया और भी कम हो जाएगा एरोप्लेन से जाने में आपका भहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही श्रीनगर जाईए एर एशिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एर, एर इंडिया आधी, एरलाइंस, दिल्ली से श्रीनगर के लिए प्रती दिन कई उडाने संचलेत करती है श्रीनगर एरपोट पर उतरने के बाद आपको अपने होटल, अत्वा हाउस बोड तक जाने के लिए टेक्सी करनी पड़ेगी क्योंकि आठोग रिक्षा तथा बस आपको एरपोट पर नहीं मिलेगी श्रिनगर एरपोर्ट से श्रिनगर सिटी अत्वा डल जिल तक का टेक्सी का किराया 700 से 800 रुप है आप यहां किराया कम करने के लिए बारगें नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तथा टेक्सी वालों की मोनोपोली है श्रिनगर की डल जिल के हाउसबोर्ट में कुछ समय न बिताना चाहे आप हाउसबोर्ट को एक दिन के लिए आनलाइन बुक कर सकते हैं अत्वा श्रिनगर पहुँचने के बाद आप डल जिल पर जाकर सीधे हाउसबोर्ट बुक कर सकते हैं houseboat का एक दिन का किराया 700 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक होता है कुछ luxury houseboat का एक दिन का किराया 5000 रुपे तक भी होता है आप अपने बजट के अनुसार houseboat चुन सकते हैं यदि आप online houseboat बुक करते हैं तो आपको किराया बहुत कम पड़ेगा क्योंकि आनलाइन साइट्स बहुत भारी डिसकाउंट देती हैं आप श्रीनेगर में पहले दिन होटल की बजाए हाउस बोट ही बुक करें हाउस बोट पर आपको ब्रेकफास्ट, लंच तता डिनर की भी सुधा मिलेगी परन्तु आप हाउस बोट पर केवल ब्रेकफास्ट का ही पेकेज ले क्योंकि हाउस बोट का खाना ज्यादा अच्छा तता हाईजिनिक नहीं होता है डल जिल के किनारे कई अच्छे वेज तचा नॉन वेज रिस्टोरेंट है आप हाउस बोट की बजाए वहाँ लंच या डिनर करें हाउस बोट पर चेक इन करने के बाद आप हाउस बोट पर चाय अत्वा कॉफी के साथ डल जिल को निहार सकते हैं तता हाउस बोट पर घूम सकते हैं शाम को आप डल लेक में शिकारा राइट का आनन ले सकते हैं शिकारा छोटी नाव के समान होते हैं एक घंटे की शिकारा राइट की कॉस्ट साड़े पांसो रुपे होती है यदि आप दो घंटे शिकारे पर घुमते हैं तो कॉस्ट आट सो रुपे होती है ये कॉस्ट पूरे शिकारे की होती है एक शिकारे पर अधिकतम 4 लोग बेढ़ सकते हैं तथा यदि आप 4 से जञादा सदस नहीं तो आपको 2 शिकारे के राये पर लेने हुँगे शिकारा आपको हाउस बोट से पिक करेंगे तता वापस आपके हाउस बोट पर ही ड्रॉप करेंगे इसमें कोई दोमत नहीं है कि शिकारा पर डल जिल की सेर आपको पूरे जीवन पर याद रहेगी आप हाउस बोट के लावा शिकारा राइड डल जिल के किनारे से भी ले सकते हैं सेकडो शिकारे टूरिस्ट के इंतजार में डल जिल के किनारे पर खड़े रहते हैं शिकारा राइड के बाद आप राधा की रसोई अत्वा विशाल वेशनो भोजनाले पर डिनर कर सकते हैं यह दोनों रिस्टोरेंट वेजिटेरियन हैं खाना बहुत स्वादिस्ट है तता रेट भी रिस्टोरेंट डल जिल में हाउस बोट की श्रंखला के पास इस्तित हैं रात में आप हाउस बोट से श्रिनगर की खुबसूरती नहारें उसके बाद आप हाउस बोट में रेस्ट करें इस प्रकार आपका खूबसूरत कश्मीर में पहला दिन समापत होता है दूसरे दिन आप सुभर हाउस बोट पर ब्रिक्फास्ट करें तथा अपना सामन पेक करें तथा पहल गाउं के लिए प्रस्थान करें हाउस बोट से आप नाव के द्वारा किनारे पर आएं तता किनारे पर सेकड़ो टेक्सी खड़ी रहती हैं उन में से एक को आप पहलगाउं जाने के लिए बुक करें श्रीनगर से पहलगाउं की दूरी लगबग 152 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया पच्ची सो रुपए है टेक्सी वाला आपको रास्ते में कई खुबसूरत साइट्स जैसे की अवंतिपूर रुइन्स दिखातावा ले जाएगा अवंतिपूर रुइन्स ग्यारो सो साल पुराना राजा अवंति वर्मन द्वारा निर्मीद भगवान विश्नु का मंदिर है हाला कि यह मंदिर टूट फूट गया है परनतु फिर भी देखने लायक है पहलगाओं पहुँचने में आपको पांच घंडे का समय लगेगा इसलिए आप रास्ते में किसी अच्छे धाबे पर लंच कर लें आपकी टेक्सी का ड्राइवर आपको इस मामले में गाइड कर देगा यदि आप श्रिनेगर से 10 बजे सुबह पहलगाओं के लिए निकलते हैं तो आप रुकते रुकते तता सुन्दरता का आनद लेते हुए भी जाएंगे तो भी आप 3-3.30 बजे तक आराम से पहलगाओं पहुच जाएंगे यदि आपने पहले से होटल बुक कर रखा है तो आप महाँ जाएं यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टेक्सी वाले की मदद से अपने बजट के हिसाब से 800 रुपे से 2000 रुपे पर डे का होटल बुक कर सकते हैं इसके बाद आप पेमेंट देकर टेक्सी वाले को छोड़ दे तता होटल में चेक-इन करें शाम की चाई या कौफी आप होटल के बाहर लान में बरफिले पहाडों को देखते होए पिये यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टहलाएं इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाएं तता रात में आराम करें इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समप्त होता है तीसरे दिन सुबह पहल गाओं में अपने होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी, वेतवावेली तथा अरुवेली गले टेक्सी बुक कर सकते हैं इन तीनों स्पोर्ट को गुमाने का टेक्सी का किराया 1500 रुपे से 800 रुपे की बीचे, पहल गाओं से चंदनवारी केवल 15 किलुमेटर दूर है चंदनवारी एक बहुती खुपसरत स्पोर्ट है, जहां से उंचे पहाड, जूनते पेड़ और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं यदि आप यहां अप्रिल से अक्टूबर के महीने में आते हैं, तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गए हैं आप यहीं इस्तित किसी ढाबे पर लंच करें इसके बाद आप बेताब वेली जाएं 1983 में एक बॉलिवूड रॉमांटिक फिल्म आई थी, जिसमें सनी देवल और अमरिता सिंग एक साथ नजराये थे उस फिल्म की शूटिंग इसी घाटी में हुई थी इस फिल्म के नाम पर ही इस घाटी का नाम बेताब वेली रखा गया है नर्म घास के मेदान और हसीन पहाड़ियों से गिरी यह घाटी पहलगाओं और चंदनवाडी के भी चिस्तिते जहां से एक मार्ग अमरनात मंदिर को भी जाता है यह एक खुबसूरत और बहद आकरशक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बरफिली चोटियों से घिरी हुई है चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमें बेताब वेली के बाद आप आरू वेली जाईएगा आरू वेली एक महतपूर्ण परिटक स्थले इस वेली के बीचों बीच एक नदी है जिसके किनारे आरू गाउं बसा हुआ है यहां आप हर्स रैडिंग ट्रेकिंग आदी कर सकते हैं इस वेली में आकर आपको सुटजर्लेंड जैसा अनुबव होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा आपका मन करेगा कि आप इसी गाउं में बस जाएं आरू वेली में आपको चाई नैश्टी की दुकाने भी मिल जाएंगी आरू वेली के बाद आप पहलगाओं घुमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें चोथे दिन आप होटल में ब्रेकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकलें पहलगाओं से गुलमर्ग की दूरी 140 किलोमेटर है तथा पहलगाओं से गुलमर्ग पहुचने में 4 से 4.5 घंटे का समय लगता है आपको आपकी होटल से ही गुलमर्ग के लिए टेक्सी मिल जाएगी होटल वाले ततकाल टेक्सी पुला देते हैं टेक्सी का किराया पचीस सो से तीन हजार रुपे के बीच होता है आप बारगेन करके टेक्सी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप सुबह दस बजे भी पहलगाव से गुलमर्ग के लिए निकलते हैं तो आप धाई बजे तक गुलमर्ग पहुँच जाएंगे आप चाहें तो रास्ते में लंच भी कर सकते हैं या आप गुलमर्ग पहुँचकर अपनी होटल में लंच कर सकते हैं यदि आपने गु 1100 रुपई में रुम मिल जाएगा पूरे खश्मीर में Спस्प सी जाधा मेहेंगे होटल गुलमर्ग में ही है इसलिए यहां के होटल ऑनलाइन ही बुक करें अनिधा ये होटल वाले आपको लूट लेंगे गुलमर्ग में होटल में चेक इन करने के बाद आप होटल के बाहर प्रकर्टी की गोद में चाई नाशते का अनन ले तदा कुछ देर होटल के बाहर पेधली गुलमर्ग घुमाए रात में होटल में डिनर करके सो जाएं इस प्रकार आपका कश्मीर में चोथा दिन समाप्त ह अगले दिन अर्थात पांचवे दिन आप अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद केबल कार राइड के लिए जाएं जिसे कश्मीर में गंडूला राइड केते हैं आप पोनी अर्थात गोड़े पर बेटकर गंडूला राइड के टिकेट काउंटर अर्थात पाइंट तक अपनी होटल से पेदल भी जा सकते हैं, यहां केवल 20 मीनट में पेदल पहुंचा जा सकता है, आप अपने बच्चों को गोड़ा पर बिठा सकते हैं, यहां पर आपको टेक्सी करने की कता ही जरुवत नहीं है गंडोल राइट के दो फेज होते हैं, पहला फेज गुलमर्ग से कुंगदूर का होता है, इसका किराया 740 रुपए है, सेकेंड फेज कुंगदूर से अपरवाथ तक का होता है, इसके किराया 950 रुपए होता है, यहां किराया आने तथा जाने दोनों और का मिला कर होता है, एक केबल कार 6 लोगों को ले जाती है, केबल कार पहले फेज में अर्थात कुंगदूर तक 2600 मिटर की उंचाई तक ले जाती है, इसमें 9 मिनट का समय लगता है, यदि आप सेकंड फेज अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते हैं, तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जा सकता है, अब परेटो के मन में ये सवाल उठता है कि फेज वन पर जाएं या फेज टू पर, यदि आप अपरेल, मई तथा जून में गुलमर्ग आते हैं, तो ही आपको फेज टू तक जाना चाहिए, क्योंकि इन तीन महिनों में फेज टू पर ही बर्फ मिलती है, तता स्नो एक्टिविटीज फेज वन पर ही होती हैं, फेज टू पर नहीं, कुंगदूर अत्वा अपरवात में स्नो एक्टिविटीज करने के बाद आप गंडोला से वापस गुलमर्ग आ जाएं, रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें, क्योंकि आप स् स्नो केवल गुलमर्ग में ही मिलेगा, तथा वह भी कुंगदूर अत्वा अपरवात में, अन्य जगह पर बर्फ पहाड़ों पर रहती है, जहां जाना संभव नहीं है, केवल गुलमर्ग में ही आप गर्मियों में बर्फ को हाथ से चू सकते हैं, चटे दिन आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें, गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ही टेक्सी बुक करें, गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी केवल 50 किलोमेटर है, तथा टेक्सी का किराया 1500 से 800 रुपे के बीच है, त यदि आपने online hotel book कर रखिए तो आपका hotel booking का समय बचेगा शिनगर में hotel दो दिन के लिए book करें hotel में check-in करने के बाद आप taxi book कर सकते हैं या आटो रिक्षा से शिनगर local site scene कर सकते हैं यदि ट्यूलिप गार्डन खुला हो तो उसे अवश्य देखने जाएगा यहाँ गार्डन अप्रेल में केवल 20-25 दिन के लिए ही खुला रहता है क्योंकि ट्यूलिप flower साल में केवल 20-25 दिन ही खिलते हैं इसके बाद आप शिनगर में चश्मेशाही, निशानद बाग तता शाली मार बाग घुम सकते हैं इन तीनों बागों को ही सम्मिलित रुप से मुगल गार्डन्स कहा जाता है और ये तीनों बाग डल जिल के किनारे ही इस्थित हैं इसके बाद आप शिनगर में डल लेके किनारे इस्थित किसी अच्छे रिस्टोरेंट में लंच कर सकते हैं लंच के बाद आप शंकरा चाय टेमपल देखने जाएं लोटते समय आप शिनगर का हार्ट कहलाने वाला लाल चोक देखें तथा यदि आप शॉपिंग करना चाहें तो लाल चोक पर आप यह कर सकते हैं इस चोक पर कभी-कभी शुकरबार के दिन पथर बाजी भी हो जाती है यदि ऐसी स्थिति हो तो आप लाल चोक को देखना इस्थागित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटेकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात साथवे दिन आप जल्दी ब्रिक्टफास कर लें तता टेक्सी बुक करके सोन मर्ग के लिए निकलें सोन मर्ग श्रीनगर से 81 किलोमेटर दूर है तता सोन मर्ग पहुचने में 3 घंटे का समय लगता है श्रीनगर से सोन मर्ग जाने तता वापस आने का टेक्सी का अधिक्तम किराया 25 रुपे होता है सोनमर्ग के लिए आप सुबह 8 बजे तक निकल जाएं ताकि आप सोनमर्ग 11 बजे तक पहुँच जाएं सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगए कहते हैं सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें निकल जाएं ताकि आप अंधरा होने से पहले श्रीनगर वापस आ जाएं सोनमर्ग से श्रीनगर का रास्ता रात में बहुत ज़्यादा सेफ नहीं है यदि आप ज़्यादा घूमना चाहते हैं तो सुबह श्रीनगर के होटल से और जलती सोनमर्ग के लिए निकले सोनमर्ग से वापस आने के बाद रात का खाना आप श्रीनगर में अपनी होटल में खाएं अथवा आप डल लेक के किनारे स्थित रिस्टोरेंट में भोजन करें रात में अपनी होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तता टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रीनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रीनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जर्नी इंजॉई करें अब हम आठ दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिल्ली से श्रीनगर तता रिटन श्रीनगर से दिल्ली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपै चार लोगों का आट दिन का टेक्सी का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का आट दिन का होटल तता हाउस बोट का किराया 14,000 रुपे चार लोगों का आट दिन का भोजन का खर्च 14,000 रुपे चार लोगों का 8 दिन का side scene ता activity का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का कश्मीर में 8 दिन का अधिकतम कुल खर्च 12,000 रुपे इसे हम चार से भाग देते हैं तो प्रतिव्यक्ति अधिकतम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शानदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिविक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए जल्दी कश्मीर गूमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेच करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उपयोगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास को सब्सक्राइब जरूर कीचिएगा थैंक यू